नमस्कार दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपने फाइकस बोनसाई को रिपॉर्ट कर रही हूँ क्योंकि इसका जो गमला था वो तूट क्या है बहुत ही रूट बॉन्ड हो चुकी है इसकी और बहुत ही पुरानी बोनसाई है मुझे मुझे डर लग रहा है कि ये सर्व और एक दूसा पॉट लेके मैंने उसके डेनेज होल पे ये टूटे गमले को के टुकडों को रख दिया है और ये जो मिट्टी है ये मैं पहले से तयार रखती हूँ इसमें गार्डन स्वाइल है वर्मी कंपोस्ट है कुछ मात्रा में रेथ है काफी वेल्डिन स्वाइल है बारिश के कारण ये काफी गीली हो रही है इस समय अब इसको मैंने इसमें रिपॉर्ट कर दिया है और शेड में रख दिया है क्योंकि मिट्टी बहुत ज़दा गीली है इसलिए मैंने उपर से इसमें कोई वाटरिंग नहीं की है और मिट्टी बहुत ज़दा गीली होने के मुझे लग रहा है मुझे एक से दो दिन इसमें पानी देने की कोई जरूरत नहीं है और इस तरीके से मैंने इसको रिपॉट कर दिया है कुछ एक्स्ट्रा मैंने इसमें खाज बगरे नहीं मिलाई थी क्योंकि मैं कुछ मिट्टी जो है पौधू के लिए पहले से प्रिपेर करके रखती हूँ थैंक यू